कि इतना जोर से पीकप लगा रहा हूं लेकिन पीकप भी नहीं मिले और बाइक में बोला है कि दस दिन पहले नया कालाच प्लेट लगाया फिर भी आईसा पुरोवेलम आया तो चलो गाइस आपको बातने बलाओ कि इसमें अक्छाली पुरोवेलम किधर से हुआ क्योंकि दस पूरा छोडता हूं यह देखको अभी गेर लगा रहा हूं और यह बहुत मुश्किल भागता है यह देखको पूरा कलाच भागता है अदिन सुख को हि दिर से गवस्दमकि अ और आपको कर लकान्य कि ओ ऊपी आपको बताने बलाओ चलो फ oynताए 밥र को ब आक्याइसा खोल लेता हूं और आपको देखाने बालाओ कि इसमें अच्छानी पुरेवलम कि अधर से कलाच चेमर को हमने खोले आए इसका मोबिल देख सकते हो पूरा जल गिया है कितना कालापन हुआ और इधर से नाट को खोल लेता हूं और इसमें नाया क्लाच प्लेट दस दिन पहले लगाया था राइसा पुरेवलम कि वह आया हमने इधर से पीछे एक और सल रहता है यह रहा और सल को रख देता हूं देखता हूं यह कलाच प्लेट अंदर क्या हुआ क्यों कि कोई भी बाइक का दस दिन से कलाच प्लेट जाने बला नहीं है इधर से थोड़ा लाइनिंग आया और देखता हूं कलाच प्लेट और कि स्ब्लेट लागाया था यह रहा है हुआ है कलाच प्लेट मैं राखलेट अ डितित्व वागा और इसका बज़े से इतार सी तोड़ा से वाँ तोड़ा हिए और पेशा पिलेट कीज तरह या सही से लगाया जाता है वो आपको सीटाने से वह बनाख यह जो बेशाव पेश्ड केज़ेख अप्षुर में आप को को यह डिख सकते हो बॉरिजिनल डाला, लेकिन इसमें बुरो मिलम हुआ पेस्जार पिलेट से, पेस्जार पिलेट को उल्टा लगाया और यह एक कलाच पिलेट इसका बजी से लास्फ बाला डेमिज हो गया और यह भी थोड़ा तो आपको बताने चाहता हूं गाईस कि यह जो पेसार पिलोट है दो अब कर दे घी थी लेता हुछ इसका टाइमिंग क्या होता है वह आपको देखना होगा जो क्योंकि एक साइट से आपको दार जैसा एंसवा है एक साइट को पॉलिच जैसा दिकेगेगा तो कोई भी बाइक में पेसर फिलेट डालो लेकिन एक ही साइट से डालो इदर धार जeffective से दिखते हैं तो आपको यह पेसर फिलेट को भी ऐसा लगाना होगा धार जीरसे एक साइट कर लेना है जलम ले कोँछ इस। पेसर फिलेट लगता है अगर चाहे आप ऐसे भी लगा सकते हो चाहे ऐसे भी लगा सकते हो लेकिन क्या कि आईसे लगाने से सभी पेसर फिलेट को एक ही साइड रखना होगा अगर मालों कि यह तीन पेसर पिलेट है और बीच पुलेट को हमने ऐसे लगाया और इसको ऐसे लगाया लेकिन चन्ने वाला नहीं है क्योंकि यह जो कलज पिलेट है इसी को खतम कर देगा तो I'm gonna A reject caller और अपना तरीक में बना करके customer को दे ढ़िएँगे और आपको पीकप डाल के देखाएंगे कि इसमें कितना हम जब अब आता है और यह तो डेमश हो गया और इसको कुछ नहीं कर सकता है आपको एसी को दोबारा लागाने बला हूँ लेकिन कयसा लागाना है वो आपको बातने बला हूँ और इसमें आपको एक्ष्ट्र एक पेसा पिलियट डालना होगा तब ही यह बैक बरबर पीका मिलेगा तो चलो गाइस यह सफ़े कर लेता हूँ और आपको देखाता हूँ कि कैसा इसमें पेसर पिलेट और कलाच पिलेट डाला जाता है और एक्सटा पिलेट कैसा डालने से बाइक में पिकम मिलता है तो चलो गाइस यह सफ़े कर लेता हूँ उसको बाद मिलता हूँ हमने सफ़े क कर लिया है और कलाच प्लेट का पर ध्यान दोगा इस देख सकतो इसमें मैट जैसा चकला है और यह पतला है आपको इसी को मिला करके लगाना होगा इसमें पेसा जो कलाच प्लेट है अगर यह मिला करके नहीं लगाएगा तो नहीं चलेगा फिर भी जैसे का इस होएगा इसमे जो धार जयसे ज्यादा दिख थाएख आपको अज्टे को नीचे डाला और थीन कल्ष्ट अभी है और पेसर प्लेट पेसर प्लेट को हमने एक साइड कर लिया है क्योंकि इधर धार जैसे दिखता है आपको अइसे लगा दिया और इसमें एक चीच आपको बतने भी कि यह बहुत इन्पोर्टेन्फ शिएये हमने इसमें फेशर प्लेट टला पहले कपलत उसको बाद पैसर प्लेट और उसको वाटन पैसर प्लैट नगैने लेकिन इसमें एक अलग से पेट सिंद है अलग से निया और पेलिन की जेसा कि यसा अपना दिमाग लगा रहे हों और देखता हूं कि पका जो गenoент रिखता को क्यों डाला इसमें वो भी आपको आगे जाके बतने वाला हूं देखो हमने इसमें दो पेसर पिलेट क्यों डाला है यह रहा हमने इदर से कलाश पिलेट और पेसर पिलेट डाल दिया इसमें दो पेसर पिलेट क्यों डाला गाई ने कड़िसन मिला कर लगा दिया देखो और परिफिटली लिए चुका है और ये कलश पुनित अपका इसका बाहर रहेगा और दो पीशय पिलेt इसका नीचे रहेगा अगर ये चीज़ को ध्यान में रखे, आप इंजल का काम करेगा, तो परफिटली काम स्यह होगा, तो इक चीज़ आपको बताने बनें ब स्ट्रिवनत के लिए जिरा नजदिक में लेका हो, ये जो कलाछ पलेट रहागा इस कि यह क्लाच पिलेट को हमने साइड में रखा देखो थोड़ा बार साइड है ना मतलब इसका लेबिल आना चाहिए और इससे अगर अंदर चला जाएगा तो आप चाहे जितना भी कलाच पिलेट पेसर पिलेट नाया डालो होक सेलेंडर नाया डालो काम होने वाला नहीं है त दभी कलाच पिलेट डालने के बाद बायक बरह बर चले ऑप आर दंदल okay छेलेगा और दास दिन में खतम नहीं होगा क्योंकि अरक दीन में कलाच पिलेट खतम होता है दोस्त यह मेरे को बताओ तो चलो हमने एक आ अलग से दीमाख लगा खाई और पेसर पिलेट को हमने वि नहीं मिलेगा तो हमने कुछ स्टेब से लगा दिया और ये कभर को हमने चम्बर को लगा लेता हूं और आपको इश्टड मार के बिलकुल पिक अप लगा कर uk को देखने बना हूं सभी नाट को हमने टाइट करके ले लिए लिए बड़िए बरबर और इसमें मोबिल भी हमने कैस्तुल अटिप और रहा पुराना मूभील और देखता हूँ इसको स्टक्साइक मानके बाद क्या रीजन निकलता है कि अपय कब लेता हूँ और लोग्यों और देखती हैं कितना भागता है क्योंकि पहले क्या हो रहा था तो अ见प मानले हैं गाडी आगेक और नहीं लेकिन अभी हमने इस्टख लिया ओर ग्याई लगा रहा हूँ याज याज ये ए कितना कितना जबर्दास पिक अप मेला दोस्ट देखो कितना जबर्दास फास कला स्पीक अप बना और आपको दोबर भी देखाने कोश्य कर रहा हूँ कितना जटका मारा हमने एक अलग से दिमक लगाया क्योंकि इससे पहले भी मैंने हुंदा साइन बाइक में आइसा दिमक लगा करके कम से कम एक साल भर कस्टमर बाइक बिल्कुल फास कलाच चलाया तो हमने पेशा प्लेट को डबल क्यू डाला कलाच प्लेट अगर डबल डाल थो नहीं चलेगे क्योंकि एक गयर लगाने से इसमें दो गयर एकसाथ में लगाए आपको सिरिफ और स्मुम् solution को डबल लगा लगाना होगा एक ईससाथ में हमने चार मुप्लेट और चार प्लेट लगा आया और 10-15 दिन में कलक्ष्प्रेट खातम हो गया अगर ऐसा पुरेवलम आएगा तो आपको यह चीज को करना होगा तो मेरा वीडियो कैसे लगा गाईस इसी तरह टेकनिकल वीडियो लाता रहूंगा गाईस मेरा वीडियो अच्छे लगे लाइक करो शेयर करो और जो भाई वीडियो में पहली बार आया है सस्क्राइब करो मिलता हूं किसी और वीडियो का साथ तब तक के लिए थैंक्यू